Guys welcome to technical session. So guys आज का हमारा टॉपिक है in operator in SQL. In operator का यूज़ हम वहाँ करते हैं जहाँ हम वेयर की कंडीशन लगाते हैं। वेयर की कंडीशन लगाने का मतलब है डेटा को फिल्टर करने के लिए हम वेयर क्लॉज का यूज़ करते हैं। सेम वैसे ही in operator का यूज़ करते हैं जब हम डेटा को फिल्टर करना चाहते हैं विद मल्टीपल वैल्यूज़, यानी कि लिस्ट टाइप ऑफ वैल्यूज़ का अगर आपको डेटा फिल्टर करना हो तो उस केस में आप in operator लगाएंगे, वहाँ पर आपकी वेयर की कंडीशन काम करेगी, लेकिन वो मल्टीपल बार आपको कंडीशन देनी पड़ेगी, ठीक है। और in operator हम कहाँ कहाँ यूज़ कर सकते हैं, किस किस डेटा टाइप के साथ, हम किसी भी डेटा टाइप के साथ, यानी कि न्यूमेरिक हो, डेट टाइम हो, स्ट्रिंग हो, कहीं भी हम इसका यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। नॉर्मली इसका भी वही पर्पज़ होता है जो वेयर का होता है, डेटा को फिल्टर करना। कहाँ कहाँ यूज़ कर सकते हैं इसको हम, select स्टेटमेंट के साथ, अपडेट स्टेटमेंट के साथ और डिलीट स्टेटमेंट के साथ भी हम इसका यूज़ कर सकते हैं। चलिए प्रैक्टिकल करके देख लेते हैं और अच्छे से क्लियर हो जाएगा। एग्जाम्पल के लिए देखिए, जैसे हमारे पास एक टेबल है एम्प्लॉय, अगर इसको रन करें तो ये सारे इसके रिकॉर्ड आ गए, ठीक है। अब एग्जाम मान के चलिए कि मुझे ऐसे रिकॉर्ड देखने हैं जिसकी सिटी, ऐसे एम्प्लॉय देखने हैं जिनकी सिटी नोएडा है और दिल्ली है, ठीक। तो उसके लिए अगर हम वेयर की कंडीशन लगाएंगे तो क्या करेंगे, वेयर की कंडीशन के लिए select star from employee where जो भी कॉलम का नाम है सिटी इक्वल टू, मैंने कहा नोएडा, तो नोएडा वाले बंदे भी आ गए, और मुझे सिटी वाले भी चाहिए तो उसके लिए और लगाएंगे, ठीक है। और सिटी इक्वल टू मैंने दे दी दिल्ली वाले भी बंदे चाहिए, ठीक। तो इस केस में अगर एंड लगाएंगे तो कोई रिकॉर्ड नहीं आया, क्यों? क्योंकि भी किसी भी एम्प्लॉय की एक ही सिटी होगी, या तो नोएडा होगी या दिल्ली होगी, ठीक है। तो अगर इसको रन कराएं तो अब हमारे पास जो रिकॉर्ड आ गए वो नोएडा और दिल्ली वाले सारे बंदे आ गए, ठीक। लेकिन अगर आपके पास ऐसी 10 कंडीशन आए तो आपको 10 बार एक कंडीशन लिखनी पड़ेगी, और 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 वैल्यूज आपकी मल्टीपल है बट कॉलम आपका सिंगल है, राइट। तो उस केस में हम in operator का यूज़ करते हैं। तो इसको सॉर्ट करने के लिए अगर मैं in operator के साथ लगाऊं तो यहाँ पे सिर्फ ये लिखना है सिटी इन और फिर ब्रैकेट ओपन, आपकी जो भी वैल्यूज़ हैं वो सारी वैल्यूज़ आ जाएंगी। अगर स्ट्रिंग है तो आपका सिंगल कोट में आएगा और कॉमा सेपरेटेड सारी वैल्यूज़ आपकी आ जाएंगी। सिटी इन आपकी जो वैल्यूज़ है वो, फिर कॉमा नेक्स्ट वैल्यूज़, फिर कॉमा करके जितनी वैल्यूज़ आप देना चाहें वो सारी आप दे सकते हैं। अब इन दोनों को जब रन कराएंगे तो दोनों का रिजल्ट सेम ही होगा, बस लिखने का तरीका अलग अलग है, ठीक है। ये थोड़ा लेंदी हो जाता है और ये थोड़ा शॉर्ट हो जाता है। सेम ये आप न्यूमेरिक कॉलम पे भी यूज़ कर सकते हैं। जैसे एग्जाम्पल के लिए अगर मैं कहूँ कि मुझे एज वाले बंदे चाहिए जो जिनकी एज तीस और इकतीस होते हैं। यहाँ पे हम लगा देंगे एज, ठीक है। अब वैल्यूज़ हमारे पास मल्टीपल न्यूमेरिक है तो न्यूमेरिक में सिंगल कोट लगाने की ज़रूरत नहीं है। थर्टी कॉमा थर्टी वन। अब इसको अगर मैं रन करा दूँ तो मेरे पास रिकॉर्ड आ जाएगा, देखिए, ठीक है। तो इस तरह से हम in operator का यूज़ कर सकते हैं। जहाँ भी हम वेयर की कंडीशन लगा सकते हैं वहाँ हम in operator लगा सकते हैं, ठीक। सेम हम अगर मल्टीपल वैल्यूज़ के साथ डेटा अपडेट करना चाहते हैं तो अपडेट भी कर सकते हैं और डिलीट करना चाहें तो डिलीट भी कर सकते हैं। गाइज आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अपने नेक्स्ट सेशन में। वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तब तक के लिए गुड नाइट, बाय, टेक केयर।